Welcome to peerless education. आज हम इंडिया के 28 स्टेट्स को tricks के साथ याद करेंगे। सबसे पहले वो 16 स्टेट्स जो इंटरनेशनल बाउंड्रीज पर हैं और इनकी शुरुआत हम ईस्टर्न साइड से बांग्लादेश से करेंगे। इंडिया की लॉन्गेस्ट लैंड बाउंड्री बांग्लादेश के साथ है। इनकी ट्रिक है अमित बंगाल में, ए से आसाम, एम आई से mizoram, टी से tripura, बंगाल से west bengal, मे से meghalaya। तो ये पांच स्टेट हैं जो बांग्लादेश की बॉर्डर पर हैं। सेकंड Myanmar, इनकी ट्रिक है अरुणा मामी, अरु से arunachal pradesh, ना से nagaland, एम ए से manipur, एम आई से mizoram। तो ये चार स्टेट हैं जो Myanmar की बॉर्डर पर हैं। और अगर अरुणा मामी को एटीएम भेज दें तो ये सेवन सिस्टर्स की ट्रिक बन जाती है। ए से assam, टी से tripura, एम से meghalaya। नेक्स्ट china, China हमसे बिना बात लड़ता रहता है, तो इसकी ट्रिक है आशिक यूं ही लड़े। ए से arunachal pradesh, सिख से sikkim, यू से uttrakhand, ही से himachal। और himachal अब इंडिया का नदर्न मोस्ट स्टेट हो गया है क्योंकि जम्मू कश्मीर और ladakh को यूनियन टेरिटरी का स्टेटस मिल गया है। लड़े से यूनियन टेरिटरी ladakh, तो चार स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी की बॉर्डर चाइना से लगती है। नेक्स्ट bhutan, और इनकी ट्रिक है अरे वो आशिक, अरे से arunachal pradesh, वो से west bengal, ए से assam, सिख से sikkim। तो ये चार स्टेट हैं जिनकी बॉर्डर bhutan से लगती है। नेक्स्ट nepal, और इनकी ट्रिक है नेपाली भी wushu expert. Wushu martial art China से ओरिजिनेट हुई थी और चाइना नेपाल की बॉर्डर लगती है, तो नेपाली भी वुशु एक्सपर्ट हो गए। नेपाल से नेपाल कंट्री, बी से bihar, डब्ल्यू से west bengal, यू से uttrakhand, एस से sikkim, यू से uttra pradesh। तो ये पांच स्टेट हैं जिनकी बॉर्डर नेपाल से लगती है। तो नेपाल और बांग्लादेश इंडिया के सबसे ज़्यादा स्टेट्स को बॉर्डर करते हैं, दोनों की पांच-पांच स्टेट से बॉर्डर लगती है। नेक्स्ट अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की इंडिया के साथ शॉर्टेस्ट लैंड बाउंड्री है और इंडिया के लेटेस्ट पॉलिटिकल मैप के अकॉर्डिंग यूनियन टेरिटरी ladakh की बाउंड्री अफगानिस्तान से लगती है। नेक्स्ट pakistan, pakistan हमेशा इंडिया को बिना बात हर चीज़ के लिए ब्लेम करता रहता है, इसे इंडिया का नाम जपने का रोग लग गया है, तो इसकी ट्रिक है जप रोग। जे से union territory Jammu and Kashmir, P से punjab, आर से rajasthan, जी से gujarat और इंडिया के लेटेस्ट पॉलिटिकल मैप के अकॉर्डिंग यूनियन टेरिटरी ladakh की बाउंड्री भी pakistan से लग रही है। तो जपरोग प्लस ladakh ये pakistan की ट्रिक होगी। तो इंडिया के तीन स्टेट और दो यूनियन टेरिटरी pakistan को बॉर्डर करते हैं। इंडिया के तीन ऐसे स्टेट हैं जो तीन-तीन कंट्रीज को बॉर्डर करते हैं। फर्स्ट west bengal, इसकी बॉर्डर नेपाल, भूटान और बांग्लादेश से लगती है। सेकंड सिक्किम, इसकी बॉर्डर नेपाल, भूटान और चाइना से लगती है। थर्ड अरुणाचल प्रदेश, इसकी बॉर्डर चाइना, Myanmar और भूटान से लगती है। यूनियन टेरिटरी लद्दाख की बाउंड्री भी तीन कंट्रीज से मिलती हैं। First China, second Afghanistan, third Pakistan. India के तीन ऐसे स्टेट हैं जिनकी बाउंड्रीज दो दो कंट्रीज से लगती हैं। First Uttarakhand, Nepal and China. Second Assam, Bhutan and Bangladesh. Third Mizoram, Myanmar and Bangladesh. अब हम इंडिया के कोस्टल स्टेट्स को याद करते हैं। सी कोस्ट पर इंडिया के नौ स्टेट हैं और इनकी ट्रिक है बोट में केक गुम गया। ये ट्रिक ईस्ट टू वेस्ट है और सारे स्टेट इसमें एक सीक्वेंस में हैं। बी से बंगाल यानी west bengal, ओ से ओडिशा, ए से आंध्र प्रदेश और ये लैंग्वेज के बेसिस पर बनने वाला पहला स्टेट था। टी से तमिलनाडु, में केवल ट्रिक के लिए है। के ई से केरला, सेकंड के से कर्नाटका, जी से गोवा स्मॉल स्टेट, एम से महाराष्ट्र, जी से Gujarat state having maximum coast line. और इसमें गुजरात और west bengal को छोड़ के बाकी सारे सात स्टेट हैं ये, इनकी कोई इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं लगती। इसके अलावा इंडिया के इंटीरियर में भी पांच स्टेट हैं जिनकी कोई इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं लगती। इनकी ट्रिक है हट जा सीएम, एच से हरियाणा, टी से तेलंगाना, जे से झारखंड, सी से छत्तीसगढ़, एम से मध्य प्रदेश। तो पांच स्टेट इंडिया के इंटीरियर में हैं और सात कोस्टल एरियाज पे हैं जिनकी कोई बाउंड्री नहीं लगती। तो कुल बारह स्टेट हो गए और सोलह स्टेट ऐसे हैं जो इंटरनेशनल बाउंड्रीज पर हैं। मुझे उम्मीद है इस ट्रिक से आपको ये सारे स्टेट्स बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। Thank you for watching.